फरीदाबाद में एक दिल दहला देने वाली घटना घटित हुई जिसमें गवरक्षा के नाम पर इंसान की हत्या की जा रही है मानवता की हत्या की जा रही है गवरक्षा के नाम पर आतंक फैला आये जा रहा है ये कौन है जो गाय की रक्षा के ठेकेदार बने हुए है ये कौन लोग है जो धर्म के ठेकेदार बने हुए है किसने इनको गाय की रक्षा और हिंदू धर्म की रक्षा की ठेकेदारी दिये देश के प्रधान मंत्री ऐसे तमाम मामलों में एक शब्द नहीं बोलते भारती जनता पार्टी ऐसी हत्याओं पर खामोस रहती है हर्याना की सरकार ऐसी हत्याओं पर खामोस रहती है इसका मतलब हर्याना की सरकार इन हत्याओं को प्रायोजित कर रही है इन हत्याओं को संड़क्षन दे रही है इन हिंसक कारवाईयों के पीछे हर्याणा की सरकार है उनके संड़क्षन में सब कुछ हो रहा है बारवी में पढ़ने वाला एक छात्र आर्यन मिश्रा 30 किलोमीटर तक उसको दोड़ाया गया 30 किलोमीटर तक उसका पीछा किया गया यह तथा कथित अपने आपको गौर अच्छक कहने वाले लोग जो भारती जन्ता पार्टी और हर्याना सरकार के संड़क्षन में काम कर रहे हैं और उसके बाद उसको पीट पीट के पीट पीट के मार डाला और यह कोई पहला मामला नहीं है बंगाल के गरीब मजदूर को गुरगाओं में पीट पीट के मार डाला हिंदू मुसल्मान हिंदू मुसल्मान हिंदू मुसल्मान पीजेपी की पूरी राजनीती इस पर निर्बर है कितनी नफरत भरी हुई है इन लोगों के मन में पहले बुसल्मानों को मारो उनके घर तोड़ो फिर हिंदुओं को मारो फिर उनके घर तोड़ो फिर डलितों को मारो फिर उनके घर तोड़ो फिर आदिवासियों को मारो फिर उनके घर तोड़ो इस देश के लिए कोई अच्छे काम भी करने है इन लोगों को हर्याना की सरकार इस हत्या के पीछे सामिल है भारती जंता पार्टी इस हत्या के पीछे सामिल है और आर्यन मुश्रा के पिता का बयान सुनिये कितनी पीड़ा के साथ उन्होंने बोला कि मोधी सरकार इस प्रकार की हत्याओं को प्रसय दे रही है संदक्षन दे रही है इस तरह की कारवाईयों को बुल्डोजर संस्कृती चल रही देश में एक सो चवालिस करोन लोग सरकारे बना रहे हैं बाबा साहब डॉक्टर भीम राओं बेटकर जी संविधान लिखे गए अपराधों के लिए देश में कानून बना है नयपालिका बनी है अपराधियों को सजा देने के लिए लोक तंत्र की जिगा बुल्डोजर तंत्र चल रह अभी एक बड़ी सक्ट पड़ी नयपालिका की सुप्रीम कोट की बुल्डोजर के बारे में आई है अपराध है आप धारा के अलग-अलग धाराएं हैं उसमें आप मुकदमा दर्ज कीजिए कारवाई कीजिए सजा दिल आई है किसी के घर पे बुल्डोजर किसे आप चला नहीं है यह बहुत बेवफा है बुल्डोजर यह कभी छटरपुर के मद्ध्रदेश में मुसल्मान के घर पे चलता है तो भाजपाई लड़ू बाढ़ते हैं खुसी मनाते है बुल्डोजर चल गया मुसल्मान का घर जमीदोज हो गया फिर काशी में चलता है हमारे पुरा आतन मंदिरों पर चलता है 300 से ज्यादा मंदिर तोड़े गये काशी के अंदर मैं पूरी जिम्मेदारी से बात कह रहा हूँ 300 से जड़ा है भाजपाईयों के द्वारा बुल्डो चला चला के वहालोगों के घर तोले गया उससे चेंल नहीं मिला लुटके स्ष्री राम की नगरी अιοध्या पहुच गय कि ए आयोध्या में चार हजार घर लोगों के तोडे कि चार हजार घर कि जमी दोच कर दिया बुल्डोजर चला के गए मंदिर तोड़ डाले वहां पर है कि में श्रकस करेंगे लोग कहीं आयोध्या में बुल्डोजर चल रहा है कहीं काशी में बुल्डोजर चल रहा है और कितने छद मुरास्टवादी हैं भाज़पाई भारत माता की जै लगाते हैं और भारत माता के मंदिर पर वाराणसी में काशी में बुल्डोजर चलाते हैं भारत माता के मंदिर पे बुल्डोजर चला दिया नोएडा में त्यागी के घर पे बुल्डोजर चला है बदले में फिर जिन लोगों ने आरोप लगाया था उनके घर पे बुल्डोजर चला है तो क्या बुल्डोजर से भला होने वाला है इस देश के लोगों का? क्या ये गौव रक्षा के नाम पे इंसान हत्या से इस देश को तरक्की मिलेगी? विकास मिलेगा? रोजगार मिलेगा? महंगाई कम होगी क्या हिंसा और नफरत की राजनीती से? लेकिन नहीं ये सुने ओजित तरीके से कराया जाता है अभी महरास्टरे के एक तज़्वीर है एक बुड़े आदमी को कई लोग मिलके मार रहे है मुसल्मान है ट्रेन में चल रहा है कहां लिखा है भाई हिंदु धर्म में अपने बेटी से मिलने जा रहा है कोई इसको पकड़ के मार रहा है ये आरेन मिश्रा के पिता को आज जो पीड़ा है तकलीफ है उनके घर वालों को इसका जवाब कौन देगा इसकी भरपाई कौन करेगा नरेंद्र मोधी कि नाइप सिंग सेनी हरियाणा के सरकार या बीजेपी कौन करेगा तो इसलिए गलत का विरोध करना है जो आम आदमी पार्टी करती है किसी के साथ दिए तलिद के साथ हो पिछनों के साथ हो आदिवासी के साथ हो मुसल्मानों के साथ हो या हिंदूओं के साथ हूँ मैं आकले आपको बता रहा हूं और इससे आपको अंदाजा लग जाएगा दस साल में उन्चास घटनाएं हुई गौर अच्छा के नाम पे और इसमें पच्पन लोगों की हत्या हुई तिरानने में लोग घायल हुए और यह जादा तर भाजपा शासित राज्जी में हुआ 2014 से 2012 तक 172 इतना ही आख़़ा मिल पाया उसके बाद के आख़़े नहीं है मॉब लिंचिंग के मामले हुए और इसमें 21 हिंदू मारे गए और 21 हिंदू घायल हुए छे दलित मारे गए 42 घायल हुए मुसल्मान मारे गए यह सच्चाई है मॉब लिंचिंग की कस्मीर में आपने देखा कस्मीरी पंडित टीचर या बैंक में काम करने वाले जो या विहार के जो मजदूर वहाँ पे गए उनकी हत्या हो जा रही है इसी सासन में हुआ तो यह जो बुल्डोजर है यह उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनव में भी चला अक्बर नगर इलाका है अठारा सो स्ट्रक्चर तोड़े गए घर मकान जो भी था 101 के करीब दुकाने तोड़ी गई और इसमें जादा तर हिंदूों के घर तोड़े गए मुसल्मानों के भी तोड़े गए हिंदूों के भी तोड़े गए तो मैं भाजपाईयों से यह कहना चाहता हूँ इस देश को नफरत की आग में जोकना बंद करो और यह जो उचलते रहते हो लड़ू बाटते रहते हो चलो मुसल्मान का घर तोड़ा गया चलो दिल्ली में जुगी तोड़ दी गई चलो गरीब का घर उजड़ गया बाटो लड़ू, मनाओ जस्त यह बंद कर दो कि यह तुमारे भी घर पे चलेगा तुम भी बचोगे नहीं आयोध्या कासी की हालत जाके वहाँ के लोगों से पूछो और यह किसी हिंदू धर्म में नहीं लिखा हुआ और कोई हिंदू धर्म की ठेकेदारी और कोई आइडेंटिकार्ड यह गौर अच्छकता था कथित अपने आपको कहने वाले इनके पास नहीं है कि किसी को भी पकड़ के मार दे आरद मिश्रा तो एक ब्राम्मर का लड़का था ना उसको गौहत्या के नाम पे मार दिया यह अपने पडोस में हत्या करेंगे कल को घर में हत्या करेंगे जब दिमाग पे खून सवार हो गया है तो ऐसी घटना होंगी तो इसलिए इस पूरे मामले की गुड़गाओं की जो घटना होई जिसमें एक बंगाल के गरीब मजदूर मुसल्मान को मारा गया और आरेन मिस्रा की ये जो हत्या हुई और ये दोनों हत्याएं गौर अक्षा के नाम पे हुई इन सब के पीछे कोई अगर सबसे अदा जिम्मेदार है तो भारती जनता पार्टी नायप सिंग सैनी की सरकार हरियाना की सरकार और इसका जवाब प्रधान मंत्री को देना चाहिए क्योंकि वो बार-बार दावा करते हैं वो डबल इंजन की सरकार हरियाना में चला रहे है तो डबल इंजन फेल हो चुका है इसलिए इस सड़े गले डबल इंजन को अब हटाना होगा और हरियाना की जनता हटाएगी